Hi friends, I am Racheina Masand, counselling psychologist and DMIT consultant. अब आज हम बात करेंगे इस सीरीज़ के सेकेंड एपिसोड के बारे में। पहले मैंने आपसे शेयर किया कि what is LAW OF ATTRACTION। अब मैं आपसे शेयर करूंगी कि how this LAW OF ATTRACTION works, कैसे, क्या हमारा ब्रेन इतना केपेबल है कि हम दुनिया की किसी भी चीज़ को, किसी भी इवेंट को अपने लाइफ के अट्रैक्ट कर सकें। इज इट सो? इतना छोटे से डब्बे में इतना छोटा सा पार्ट है। What is brain? Actually जो ये सारी फंक्शनिंग होती है, जो एक LAW OF ATTRACTION बेस्ड है या और टेक्नोलॉजीज बेस्ड है इस बात पे कि you can attract what you want, that is not a part of work of our brain, that is mind. कहते हैं ना कि कोई चीज़ कभी-कभी होता है कि हम कोई चीज़ खो गई हमसे या कोई चीज़ नहीं मिल रही है या वी आर गेटिंग अनसक्सेसफुल या कहीं पे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है या कोई हमसे कोई ऊटपटांग बात करे तो we always say have you lost your mind. अगर माइंड ही लूज हो गया तो फिर हमारी बॉडी कैसे फंक्शन कर रही है? No, mind and brain are two different things. Brain is a body part and mind is a functioning process of that brain. हमारी सोचने समझने का तरीका, हमारी पर्सनालिटी, हम किस चीज़ को किस एनर्जी के साथ या किस थॉट प्रोसेस के साथ हम अट्रैक्ट करते हैं, राइट? तो दैट इज माइंड। हमारे ब्रेन की वर्किंग को हम माइंड कह सकते हैं। So there are two different aspects, एक ब्रेन है, एक माइंड है, right? Mind is a process which goes beyond our body. हमारी बॉडी से बाहर निकल के भी वो एक्ट कर सकते हैं। आप उसे हमारी एनर्जी कह सकते हैं, हमारी प्लानिंग्स कह सकते हैं, हमारे थॉट्स कह सकते हैं, हमारी फीलिंग्स कह सकते हैं। जिन लोगों से हम कनेक्ट होना चाहते हैं, कई बार आपने देखा होगा कि हम किसी को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं तो या तो वो इंसान सपने में आ जाता है, कुछ लोगों को तो सपने में, अ, उनके पास्ट आउट, अ, एंसेस्टर्स भी आते हैं। लाइक मुझे कई बार मेरे पापा सपने में आए एंड उनसे प्रॉब्लम रिजॉल्व भी होती है। हम भगवान को मानते हैं, ज़्यादातर लोग इंडिया में मानते हैं भगवान को, कुछ लोग exceptions are always there, I won't say anything about it, but क्या है वो? That is a belief, that is a energy, that is a thought. और हमारा थॉट इतना पावरफुल होता है कि हम यहाँ बैठे-बैठे किसी इंसान से सिर्फ अपने माइंड को फोकस करके उससे बात कर सकते हैं, उस तक अपने थॉट्स पहुंचा सकते हैं। And that's not a magic, that is just your mind. आपके माइंड के पास बहुत पावर्स हैं और अगर माइंड को डिवाइड करना है एंड फिर उसके बारे में सीखना है तो there are two parts of your mind.
Conscious mind and subconscious mind. और जो भी LAW OF ATTRACTION हम लोग सीखते हैं या करते हैं, that is power of our subconsciousmind. इस नाम से एक बुक भी है, but, uh, I won't go with the book, मैं सिर्फ पर्सनल एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगी। एंड आप चाहें तो दैट्स अ ऑसम बुक, आप लोग पढ़ सकते हैं एंड उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। बट, uh, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे थ्री पार्ट्स ऑफ माइंड की, conscious mind, subconsciousmind and one more जो कुछ लोग यूज़ करते हैं, कुछ लोग नहीं यूज़ करते हैं, that is unconscious mind. But यहाँ पे जो भी प्रोसेस LAW OF ATTRACTION का होता है, that is with a subconsciousmind. तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी about a second brain. Stay tuned for that. Please like, subscribe and share my channel. Thank you so much.